Hi guys, good morning, welcome to this fresh video. आज के इस वीडियो के ज़रिए से मैं हाथ जोड़ के सीबीएसई को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ रेस्पॉन्ड। जो प्राइवेट कैंडिडेट के स्टूडेंट्स हैं, जो compartment students, failure students, improvement students जो अभी दोबारा एग्ज़ाम देना चाहते हैं 2023 में, उनका काफ़ी सारा क्वेरीज रहता है। किसी किसी स्टूडेंट्स के कोई भी सेक्शन में रिकॉर्ड नॉट फाउंड दिखा रहा है, भले आप कंपार्टमेंट में चेक करो, इंप्रूवमेंट में चेक करो, फेलियर्स में चेक करो या एडिशनल सब्जेक्ट में चेक करो, कोई कैटेगरी में उनका रिकॉर्ड नॉट फाउंड दिखा रहा है। तो डेफिनेटली ये सीबीएसई की तरफ से गलती है कि उनका डेटाबेस में रिकॉर्ड शो नहीं हो रहा है। तो मैं एक ट्वीट कर रहा हूँ अभी सीबीएसई को मेंशन करके, आप वो ट्विटर में जाके प्लीज़ सपोर्ट कीजिए बाकी स्टूडेंट्स का, उसको रीट्वीट कीजिए और ये ट्वीट को लाइक कीजिए, मुझे ट्विटर में फॉलो भी कर लेना। बट ये मैसेज बहुत इंपॉर्टेंट है सीबीएसई तक पहुंचने का, क्योंकि इतने सारे हेल्पलाइन नंबर्स गिवन है, इतने सारे मेल आईडी गिवन है, हर रीजन स्पेसिफिक। आज मैं काफ़ी स्टूडेंट से बात कर रहा था तो कुछ स्टूडेंट ने बताया कि सर हमारा ना CBSE respond कर रहा है, कॉल रिसीव कर रहे हैं, अगर रिसीव भी कर रहे हैं तो फिर बता रहे हैं कि आप थोड़ी देर बाद कॉल करो या फिर कोई दूसरा नंबर दे रहे हैं जो नॉट रीचेबल आ रहा है। तो ऐसे क्वेरीज मैं आज बहुत सारे स्टूडेंट्स का सुना, जिसके वजह से मुझे लगता है कि सीबीएसई को बहुत जल्दी रेस्पॉन्ड करना चाहिए। स्टूडेंट्स लोग पैनिक हो रहे हैं क्योंकि पढ़ाई और करियर का सवाल है, ऐसा कोई चीज़ नहीं है कि हाँ स्कूल से जिससे बात करके हो जाएगा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। जो स्टूडेंट्स है अपने स्कूल से भी बात करते हैं, स्कूल वाले भी ये बता रहे हैं कि हमारे हाथ में कोई नहीं है, वो आपको सीबीएसई से ही बात करना पड़ेगा तब जाके इसका सॉल्यूशन हो सकता है। और अगर स्कूल वाले रेस्पॉन्ड नहीं करेंगे, क्योंकि मुझे पता है स्कूल वालों के पास सीबीएसई का डायरेक्ट कांटेक्ट रहता है। मैं कुछ स्टूडेंट्स को रिकमेंड भी किया कि आप स्कूल से कांटेक्ट करो और वो आपको सीबीएसई हेड ऑफिस, जो आपका रीजन का हेड ऑफिस है, वहाँ तक पहुँचा ले, रीजनल ऑफिस तक, और वहाँ से बात हो पाए। बट ऐसा बिल्कुल उम्मीद, हर साल ऐसा ही होता है, कॉल रिसीव नहीं होता है। अगर आपने नंबर मेंशन कर रखा है तो ये जिम्मेदारी बनता है कि आप उनको रिस्पॉन्ड करो। कोई रात के 2 बजे या 3 बजे तो आपको कॉल नहीं कर रहा है। ऑफिशियल वर्किंग आवर सबको पता है, 10 से लेकर 4 बजे तक, 5 बजे तक भी सही। तो आप एटलीस्ट कुछ, अ, लड़कों को या फिर कुछ मेंबर्स को रखना चाहिए जो आपको कॉल रिसीव करे, क्योंकि CBSE is not a small thing. और अगर ऐसे छोटे-छोटे चीज़ों के वजह से सीबीएसई से भरोसा निकल जाएगा स्टूडेंट्स का, तो आगे चल के कोई सीबीएसई को रेकमेंड नहीं करेगा। भले सीबीएसई का इसमें कुछ लॉस नहीं हो रहा, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, उनका एफिलिएटेड कॉलेजेस है, बहुत चीज़ है यार। मैं खुद सीबीएसई से पढ़ा हुआ हूँ, बट मेरा मतलब सीबीएसई के लिए अलग अफेक्शन है कि इतना सारा फैसिलिटी दिया, एग्ज़ाम वगैरह हुआ, प्रैक्टिकल हुआ, जो भी चीज़ें हुआ। बट अगर मेरे स्टूडेंट्स को अभी जो मेरे से पढ़ रहे हैं उन तक अगर बेनिफिट नहीं पहुंचेगा, उनको अगर एक इजी वे में सारा चीज़ प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तो मैं फिर से आप सभी को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी अभी स्टूडेंट देख रहे हो वो ट्वीट को जाके आप ज़्यादा से ज़्यादा रीट्वीट करो, अपना <clears throat> कुछ हैशटैग डाल के। मैं हैशटैग, एक हैशटैग अभी चला रहा हूँ जो कि है CBSE please respond. तो सीबीएसई को रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा प्राइवेट कैंडिडेट्स के लिए, और ज़्यादा अगर मैं बड़ा हैशटैग करता तो फिर स्टूडेंट्स को दिक्कत होता। तो CBSE please respond ये प्राइवेट कैंडिडेट के लिए है। एक दूसरा हैशटैग भी मैं वो ट्वीट में डाल दिया हूँ, तो प्लीज़ जाइए उसको ज़्यादा से ज़्यादा रीट्वीट कीजिए, मुझे ट्विटर में फॉलो कर लीजिए। और साथ में किसी का भी अगर कहीं कनेक्शन है तो प्लीज़ दूसरे स्टूडेंट्स को भी हेल्प कीजिए सीबीएसई तक पहुंचाने का। जैसे कि कोई स्टूडेंट देख रहा है जिनका कोई जान पहचान में रिलेटिव में सीबीएसई से जुड़े हुए हैं, कोई टीचर का बच्चा देख रहा है सीबीएसई के जो मेंबर हैं, या फिर कोई पेरेंट्स भी देख रहे हैं जिनका सीबीएसई के साथ किसी भी तरीके से कनेक्शन है, तो प्लीज़ उन तक ये बात पहुंचाइए कि ऑल ओवर इंडिया बहुत सारे रीजन्स में स्टूडेंट्स का ये दिक्कत हो रहा है फ़िलहाल। अगर वो अपना मेल चेक करेंगे, कॉल चेक करेंगे, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का पेंडिंग रिक्वेस्ट उनको देखने को मिलेगा। सो आई होप कुछ सॉल्यूशन निकल पाए। लास्ट डेट अभी आ चुका है फॉर्म फिलअप का थर्टीएथ ऑफ सितंबर। मैं थर्टीएथ सितंबर में ये वीडियो डाल रहा हूँ। लास्ट दिन अभी पार हो चुका है, उसके बाद लेट फीस के साथ, लेट फाइन के साथ और सात दिन चलेगा, एक अक्टूबर से सात अक्टूबर तक। फीस ऑब्वियसली फ़ाइन बहुत ज़्यादा है, टू थाउजेंड एक्स्ट्रा जितना पे करना होगा करेंगे, उसके अलावा दो हज़ार एक्स्ट्रा पे करेंगे। बट स्टूडेंट्स लोग वो भी तैयार हैं कि जो भी हो, जितना भी हमें पे करना हो हम कर लेंगे, बट हमारा फॉर्म फिलअप हो जाना चाहिए, हम एग्ज़ाम देना चाहते हैं ताकि एक साल और बर्बाद ना हो। मैं उन स्टूडेंट्स का टाइम का वैल्यू समझ सकता हूँ जिनका एक एक साल बर्बाद हो जाता है just because of mistake in form fill up, या फिर not able to fill the form perfectly और करेक्टली, और for not getting response from CBSE. Response ज़रूर से मिलना चाहिए ताकि स्टूडेंट्स का डाउट क्लैरिफाई हो। अगर रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे तो फिर स्टूडेंट्स का क्वेरी कैसे सॉल्व होगा, ये हमें बेसिक जेन्युइन सी बात है। अब आप लोग कमेंट में जो चीज़ पूछते हैं, मैक्सिमम चीज़ों का मैं वीडियो बना देता हूँ, कुछ रिप्लाई कर देता हूँ, कॉल्स पे बात हो जाती है, हाँ, और काफ़ी लोग का मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ। बट ऑब्वियसली मैं एक इंडिविजुअल इंसान हूँ जो कि मैं तीन चैनल चला रहा हूँ, चलो मेनली दो चैनल चला रहा हूँ। एक में पचास हज़ार सब्सक्राइबर ऑलमोस्ट होने वाला है, फोर्टी सेवन थाउजेंड है, और इसमें तीन हज़ार सब्सक्राइबर्स है, तो लगभग पचास हज़ार का ऑडियंस है मेरे पास। और व्लॉग चैनल तो छोड़ो, सेकेंडरी है, बट मैं अकेला इंसान अभी ये चीज़ कर रहा हूँ। सीबीएसई कितना बड़ा इंस्टीट्यूशन है, लाखों स्टूडेंट्स है ऑल ओवर इंडिया के, उनके पास फाइनेंशियस फाइनेंसेस है, ऑफिसेस है, बिल्डिंग्स है, नंबर दिए हुए हैं उन्होंने, कॉन्टैक्ट नंबर। तो अगर नंबर दिए हैं तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट कीजिए, रिस्पॉन्ड कीजिए। ओके, आई होप आपको मदद मिलेगा इस वीडियो के बाद, वो ट्वीट के बाद कुछ रिस्पॉन्स हो। अगर कैसा क्या रिजल्ट आता है मैं आपको बताऊंगा। मैं कॉल रिकॉर्डिंग आपको अभी दिखा नहीं सकता जिन स्टूडेंट से मेरी बात हुई, क्योंकि मैंने उनसे परमिशन नहीं लिया था ऐसे दिखाने के लिए। बट uh, आई होप अगर किसी स्टूडेंट का कुछ रिस्पॉन्स आता है कि फॉर्म का कोई रिप्लाई आया, मतलब मेल का रिप्लाई आया या फिर कॉल जो नंबर आपने किया कॉल, वहाँ से अगर कुछ रिस्पॉन्स मिला तो मैं आप सभी को ज़रूर से बताऊंगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में guys, all the very best and जय हिंद।